हेलो फ्रेंज वेलकम टू माय चैनल सीटू पटेल टिफ्स पॉर वोमेन और फ्रेंज आज हम बताएंगे कई तरीके के जो फंगल इंफ्रेक्शन होते हैं उनको दूर करने के लिए आप कलॉंजी के ओईल का किस तरीके से प्रयोग कर सकते हैं और यह काफी फायदेवन्द भ यह कलॉंजी की जो सीट सोते हैं उनका भी प्रयोग किया जाता है और अगर हम कलॉंजी के तेल की बात करें तो यह भी काफी फायदेमंद है और कई तरीके के संक्रमन को से बचाने में भी आपकी मदद करता है फ्रेंज इसके कई तरीके के और भी औशदीगों हैं जो कई तरीके की बिमारियों को ठीक करते हैं यदि हम संक्रमन की बात करें तो सरीर के जो प्रतिरोधक छमता है वो कम हो जाती है जिसके कारण आपको जल्दी से जल्दी संक्रमन होने लगते हैं वेक्टिरिया के उपस्तिती बग जाती है और आपको कई तरीके के रोग हो जाते है फ्लू और जो मौसमी बुखार होते हैं इस तरीके की बिमारियां भी ज़्यादा होने लगते हैं यदि हम फंगल इंस्फेक्शन की बात करें तो ये भी आपके रोग प्रतिवर्दक चंता कम होने की बज़े से ही होते हैं और बहुत ज़्यादा बग़ भी जाते हैं तो फ्रेंस इनसे बर्चने के लिए आप इसके तेल का प्रयोग कर सकते हैं जो कि कई तरीके की बिमारियों को ठीक करने के लिए प्रयोग किया जाता है अगर हम बात करें अपने तचा पर पंगले वाले असर की तो कई सोध हमें ये सावित हुआ है कि कलोंजी के जो तेल होते हैं उसका उप्योग कई तरीके के फंगल संक्रमा यानि फंगल इंफेक्शन को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और उसे वापस आने की संभावना भी काफी कम हो जाती है तो फ्रेंस यदि आप फंगल इंफेक्शन से ग्रसे थे हैं तो आप इसके तेल का प्रयोग कर सकते हैं ये आपको कई तरीके के संक्रमा से रोग बचाने में काफी हेल्प करेगा तो फ्रेंस ये थी चोटी सी जानकारी उमीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने साथ ही वेल का इकन को जरूर अन करने ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर हैं तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाए और फ्रेंस अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक औ शेयर जरूर करें